अस्सलाम वालेकुम जी। अब आप लोगों को आवाज़ आ रही है जी। <clears throat> जी पहले तो म्यूट किया हुआ था ना, आवाज़ कैसे आती है आपको? मैंने चेक नहीं किया था। Most welcome to all of you to CAF six classes Principles of Taxation पढ़ने के लिए हम इकट्ठे हुए हैं और आ, आप सब लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ। आप लोगों में से माशाल्लाह काफ़ी सारे लोगों को मैं अभी बाई नेम रिकग्नाइज़ कर रहा हूँ। काफ़ी सारे लोग पहले से आ, उनका उनका इल्म है, बाकी लोगों से भी आहिस्ता आहिस्ता जान पहचान हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो बताइए जी कैसे हैं आप लोग? How are you gearing up yourselves in these testing times once again? जब आप लोगों ने CA शुरू किया था तो इतनी ज़्यादा मुश्किलात नहीं थी, बट अब तो साथ में लॉकडाउन भी आ गया ना। पहले आप लोगों को बताते थे CA मुश्किल है, अब तो साथ में लॉकडाउन भी हो गया और ऑन ऑनलाइन क्लासेस और सारा कुछ। आप वो लोग हैं जिन लोगों ने ये सारा कुछ ऑनलाइन ही बियर किया है। मिर्ज़ा तला फरमा रहे हैं कि जी ही फील स्लीपी। जी मिर्ज़ा तला, आपका आपका कसूर नहीं है, सब लोग ही ऐसे ही हैं। अब ज़ाहिर है रूटीन ख़राब हो गई हैं सारे लोगों की। अब तो जो लोग सुबह सुबह उठ जाते थे वो भी अब सोते ही फजर के बाद हैं। जनाब आप में से किसी ने पहले ये सब्जेक्ट पढ़ा हुआ हो जी? जिन लोगों ने पहले पढ़ा हुआ है वो ज़रा बताएं, पढ़ा हुआ है और पास किया हुआ है, सॉरी पढ़ा हुआ है या पेपर नहीं दिया या खुदा ना खास्ता फेल हो गया। पास होने वाला बंदा तो क्यों ही बैठेगा यहाँ पर। मिर्ज़ा साहब पहली दफ़ा पढ़ रहे हैं जी, first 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 time पढ़ने की बड़ी अच्छी बात है। इंशाअल्लाह जी पढ़ के पास होगा, हम इकट्ठे पढ़ेंगे, पास होगा, क्यों नहीं होगा। अच्छा तो मैं थोड़ा सा आपको इस सब्जेक्ट की आज ओरिएंटेशन दे देता हूँ, इस सब्जेक्ट के बारे में बता देता हूँ, इसके कोर्स के बारे में बता देता हूँ, तो फिर उसके बाद हम मज़ीद कोई और बात करते हैं। अच्छा जी, Principles of Taxation जो है ये आपका एक और लॉ का सब्जेक्ट है। पहले जैसे बिजनेस लॉ आप लोगों ने पढ़ा है, वैसे Principles of Taxation it's another law oriented subject. इसमें कानून है, आपने टैक्सेशन का कानून पढ़ना है। पहले जो आपने कानून पढ़ा है टैक्स बिजनेस लॉ, उसमें और इसमें लेकिन एक फ़र्क है। उसमें और इसमें फ़र्क ये है कि कानून बिज़नेस लॉ जो है ना वो मोडेलिटीज़ बताता है कि बिजनेसेस करने कैसे हैं और कौन सी चीज़ कैसे की जा सकती है, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट कैसे कॉन्ट्रैक्ट बन सकता है और कंपनी बनेगी तो कंपनी के डायरेक्टर्स क्या करेंगे, कंपनी के मैनेजर्स, चीफ एग्जीक्यूटिव वगैरह कैसे अपॉइंट होंगे, वो सारा कुछ आपने वहाँ पढ़ा हुआ है। ये लॉ ये बताता है कि भाई अगर आप पाकिस्तान में कारोबार करोगे और पैसे कमाओगे तो फिर उसमें से आपने हमें भी हिस्सा देना है। हमें से मुराद गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को आपने हिस्सा देना है, वो हिस्सा टैक्स की सूरत में आपसे लिया जाएगा। ये आपका सिलेबस है, CAF सिलेबस पूरे का पूरा आई कैप ने आपके लिए यहाँ रखा हुआ है। अगर आप में से किसी को आइडिया ना हो तो आप इसको ऐसे अपलोड कर सकते, चेक कर सकते हैं। आई कैप ने अपनी वेबसाइट पर अपलोड किया हुआ है। अभी हम क्योंकि CAF-6 से रेलेवेंट बात करेंगे तो CAF-6 का सिलेबस पहले देख लेते हैं जी कि हमने इसमें पढ़ना क्या है, फिर मज़ीद बातें करते हैं जी इसके ऊपर। CAF-6 में वो कहते हैं कि माइक ऑफ खुद कर देते हैं जी हम सबका, अगर लोग आप तंग कर रहे हैं तो। ये तो बड़ी पुरानी हमारी एक प्रैक्टिस है। ए के लोधी पठान साहब, आपका माइक ऑफ नहीं है, हम आपका माइक ऑफ कर रहे हैं वॉलंटरीली। लो जी अब माइक ऑफ हो गया। अब हमने आपको ऐसे ऑफ कर दिया है कि आप ख़ुद भी नहीं कर सकेंगे ऑन उसको। अल्टीमेटली पावर तो हमारे पास है ना। <laughs> अच्छा जी, सिंपल उन्होंने सिलेबस जो है ना बहुत ज़्यादा उसमें कोई लंबी चौड़ी बातें ही नहीं की। उन्होंने कहा जी सिलेबस जो है ना वो इस तरह से है कि आपसे पूछा जाएगा इनकम टैक्स और सेल्स टैक्स, दो कवानीन हैं जो आपसे हम पूछेंगे। इनकम टैक्स होगा साठ से सत्तर नंबरों का पूछेंगे और बीस से तीस नंबरों का आपसे सेल टैक्स पूछेंगे। और बीच में अगर हमारा दिल किया तो objective system, historical background, constitution, provisions and ethics, उसमें से भी कोई सात आठ नंबरों के सवाल पूछ लेंगे। अब ये उन्होंने सिर्फ इतना ही बताया कि इनकम टैक्स और सेल टैक्स। इनकम टैक्स में इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस है एक कानून, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 है, प्लस इनकम टैक्स के रूल्स हैं जो कि आपके सिलेबस का पार्ट बनते हैं। सेल्स टैक्स में सेल्स टैक्स एक्ट है 1990 का, प्लस इससे रिलेटेड रूल्स हैं जो आपके सिलेबस का पार्ट बनते हैं। लेकिन क्योंकि ये कानून यहाँ पर आपने हतमी नहीं पढ़ना और आपने इसको फाइनल में भी पढ़ना है, क्योंकि अगेन ये जाके सी फैब में भी तो है ना एडवांस्ड ऑडिटिंग का सब्जेक्ट, तो उसका कुछ जो कह लो कि प्रिलिमिनरी एरियाज़ हैं वो आपने यहाँ पढ़ने होते हैं और जो उसके एडवांस्ड एरियाज़ हैं वो वहाँ जाके पढ़ने, वहाँ उसका नाम ही एडवांस्ड टैक्सेशन है, एडवांस्ड टैक्सेशन।
एडवांस टैक्सेशन का जो पेपर है और ये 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 पेपर जो अभी आप Principles of Taxation पढ़ रहे हैं, ये उसकी बुनियाद बनता है। अच्छा, पेपर जो है ना जी, ये वाला नॉर्मली लोगों के जहन में ये होता है कि ये एक न्यूमेरिकल पेपर होगा कि इसमें न्यूमेरिकल्स करने होंगे, क्योंकि आप लोगों को बीइंग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स स्टूडेंट्स आपको न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स के साथ एक मोहब्बत होती है। मोहब्बत ना भी हो, कम से कम आपको ये पता होता है कि न्यूमेरिकल सब्जेक्ट तो मैं कर ही लूँगा किसी ना किसी तरह से। लेकिन टैक्स का पेपर न्यूमेरिकल और सब्जेक्टिव थ्योरेटिकल ओरिएंटेड दोनों हैं, कोई एक नहीं है। जैसे मैं आपको रीसेंट पेपर दिखा सकता हूँ, बिल्कुल ये आई कैप का बिल्कुल रीसेंट पेपर जो आया हुआ है CAF-6 का, ये आप लोगों के लिए देखें। इसमें जो नहीं मिर्ज़ा आपको नहीं होती मोहब्बत, कई लोगों को मोहब्बत होती है, वो थ्योरेटिकल सब्जेक्ट से उनकी जान जाती है, लेकिन न्यूमेरिकल सब्जेक्ट्स को वो कहते हैं मसला ही कोई नहीं, कर लेंगे, कोई टेंशन ही नहीं है। अच्छा ये देखिए, इसमें उन्होंने पहला जो क्वेश्चन है ये न्यूमेरिकल है सेवन मार्क्स का, लेकिन उससे अगला ही सवाल जो है आठ नंबरों का डायरेक्ट थ्योरेटिकल सवाल है आठ नंबरों का। What do you understand by the term turnover as provided in section 113 of the Income Tax Ordinance? List the persons who are required to pay minimum tax on the basis of turnover. Eight marks का क्वेश्चन थ्योरेटिकल, याद किया होगा तो लिखोगे, नहीं याद किया होगा तो नहीं लिखोगे। याद अगर किसी खुलासे से किया होगा, किसी समरी से किया होगा तो आठ में से तीन या चार नंबर आएंगे। अगर याद आई कि आपकी किताब से किया होगा तो आठ में से सात नंबर भी आ सकते हैं, और अगर बहुत अच्छा लिखा हो तो आठ भी आ सकते हैं। खुलासों से और समरीज से न्यूमेरिकल्स में तो जितनी मर्ज़ी हेल्प ले लें, लेकिन थ्योरेटिकल सब्जेक्टिव पार्ट के लिए आपने आई कैप की स्टडी टेक्स्ट को फॉलो करना है। हमारा जो मेन पढ़ने का सोर्स होगा वो आई कैप की स्टडी टेक्स्ट होगी, और उसके ऊपर जो सवाल होंगे जो हमने करने होंगे उसके लिए मैंने अपनी असाइनमेंट्स बना रखी हैं जो कि हर टॉपिक के ऊपर आपको दूंगा। In in addition to assignments मैंने आपको आ, वो जो आई कैप का क्वेश्चन बैंक है वो करवाना है। आई कैप का क्वेश्चन बैंक पास्ट पेपर्स पर मबनी है। आई कैप के पास्ट पेपर्स में जो क्वेश्चन आए हुए होते हैं ना, उनमें से जो रेलेवेंट क्वेश्चन होते हैं उनको वो क्वेश्चन बैंक में शामिल कर देते हैं। जी लोधी, हम मेजरली आई कैप की बुक फॉलो करेंगे क्योंकि पेपर इसी में से बनना है। आई कैप ने अपनी बुक में से पेपर बनाना है। आई कैप की बुक जो है वो लॉ की आप वो जान जानते हैं ना, जब आप जैसे आप तो बेहतर जानते होंगे लोधी साहब, वो हम जाते हैं ऐनक खरीदने तो वो कहते हैं ये फर्स्ट कॉपी है, ये सेकंड कॉपी है, ये थर्ड कॉपी है, ये पुलिस की फर्स्ट कॉपी है। एन एनकों का ब्रांड है ना पुलिस, उसकी कहते हैं ये फर्स्ट कॉपी है। या या कोई भी आप और गैजेट्स लेते हैं तो उसमें कहते हैं ये फर्स्ट कॉपी है। तो जो ओरिजिनल चीज़ है वो तो बेयर लॉ है, इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस ओरिजिनल चीज़ है, लेकिन ओरिजिनल के बाद जो उसकी फर्स्ट कॉपी है वो आई कैप की स्टडी टेक्स्ट है। उसके बाद जो मैं बनाऊं, आप बनाएं नोट्स या कोई भी और थर्ड पर्सन नोट्स बनाए, वो उसकी सेकंड या थर्ड कॉपी होगी, फर्स्ट कॉपी नहीं होगी। ठीक है, तो हमने क्वेश्चन बैंक करने हैं, इन एडिशन टू that हमने असाइनमेंट्स करनी है। ये असाइनमेंट्स इस तरह से डिज़ाइन की गई हैं कि ये आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनको बतदरीज ऊपर से ऊपर लेकर जाता है कि पहले से बेहतर, पहले से बेहतर। अगला ही सवाल देखें जी। अच्छा, अब मुश्किल से मुश्किल हम करते जाते हैं उसको ताकि आपकी ज़रा सारी प्रैक्टिस हो जाए आसान की। एट मार्क्स का क्वेश्चन आ गया जी, थ्योरेटिकल, ठीक है। ये देखिए जी, ये अगला फाइव मार्क्स का, ये कॉम्पोजिट किस्म का क्वेश्चन है, न्यूमेरिकल भी है और थ्योरेटिकल भी है। फिर एक न्यूमेरिकल सवाल आ गया, ये आ गया जी आपका न्यूमेरिकल काफ़ी बड़ा सारा, और ये एक न्यूमेरिकल उन्नीस से बीस नंबरों का आना होता है, बीस से पच्चीस नंबरों का भी आ सकता है, लेकिन नॉर्मली बीस तक रुक जाता है आई कैप। और ये क्वेश्चन मेजरली आपके सैलरी या बिजनेस में से एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है। अब ये जो फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, ये अगेन थ्योरेटिकली एक्सप्लेन करना है, इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं करके देनी आपने, क्योंकि उसने कहा है specify the head of income under which each of the above receipts will be classified. तो ये मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जितना न्यूमेरिकल इम्पॉर्टेंट है उतना ही थ्योरेटिकल पोर्शन भी इम्पॉर्टेंट है। तो हम किसी भी चीज़ को छोड़ नहीं सकेंगे कि इसको हम छोड़ दें और इसको बाद में दे, यानी थ्योरी को चलो हम कम लिफ्ट करवा देते हैं, हमें थ्योरी को भी पूरी लिफ्ट करवानी है साथ साथ। बात फॉलो कर रहे हैं ना आप लोग? अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि हम लोग टैक्स पढ़ क्यों रहे हैं? Why are we studying tax? Why we we से मुराद चार्टर्ड अकाउंटेंट्स टू बी, जो लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स बनने वाले हैं वो क्यों ये टैक्स पढ़ रहे हैं? Why we study tax? जी आप कह रहे हैं टैक्स देने के लिए, तला कह रहे हैं टैक्स देने के लिए, और कोई लोग जी क्या समझते हैं हम क्यों टैक्स पढ़ रहे हैं? जी बिल्कुल, मुस्तफ़ा बड़ी आप डायरेक्ट बात करते हुए कहते हैं कि हमने क्योंकि पेपर पास करना है लिहाजा हम पढ़ रहे हैं।
और सना कह रही क्योंकि हमें टैक्स का इल्म नहीं है लिहाजा हम टैक्स पढ़ रहे हैं, जो जिस चीज़ का इल्म ना हो उसका हम पढ़ते हैं, बिल्कुल सही है, क्योंकि बिज़नेस करना है तो टैक्स देना पड़ेगा। लोधी बेटे आप तो पहले टैक्स के स्पेलिंग ठीक करो अपने। उस्मान कहते हैं टैक्स कंसल्टेंसी देंगे, गुड। ये सारी चीज़ें हैं। देखो सबसे पहले तो हम टैक्स इसलिए पढ़ रहे हैं कि ये पेपर है और ये पेपर पास करना है, ठीक है। पेपर पास किए बगैर तो हमारा गुजारा नहीं है, तो पेपर तो हमने पास करना है। एक बात। दूसरी बात, ये पेपर एक बेसिक पेपर है, आगे जाके इसने आपके एडवांस टैक्सेशन का बनना है प्रिलिमिनरी, इसलिए हम पढ़ रहे हैं। तीसरी चीज़, टैक्स जो है ना, tax is life of CA professional. Chartered accountant को पहचाना ही टैक्स के साथ जाता है। चार्टर्ड अकाउंटेंट जहाँ भी कोई किसी को लगता है कि ये चार्टर्ड अकाउंटेंट है, वो उससे बिला झिझक टैक्स की एडवाइस मांग लेते हैं। हर किसी को अंदाज़ा होता है कि इनके पास टैक्स की कोई ना कोई सलाह होगी, ये हमें बता सकेंगे टैक्स के बारे में। तो हम इसलिए भी टैक्स पढ़ते हैं क्योंकि tax is life, tax is at least your financial life, if not entire life. आपकी फाइनेंशियल लाइफ जो है वो टैक्स के ऊपर डिपेंड कर रही होती है बहुत ज़्यादा। पाकिस्तान में chartered accountants and to some extent lawyers, ये टैक्स कंसल्टेंट्स होते हैं, टैक्स एडवाइज़र्स होते हैं। लोगों को ख़ुद टैक्स का कानून पढ़ के समझ नहीं आता तो वो आपसे, हमसे सलाह मांगते हैं कि हम ये कैसे टैक्स का पेपर पास करें, टैक्स कैसे पे करें, हम कैसे गवर्नमेंट को टैक्स दें, हम कैसे अपने बिज़नेस की प्लानिंग करें, इसलिए आप टैक्स पढ़ते हैं। अब आप मुझे एक चीज़ बताओ, क्या हम टैक्स की वॉलंटरली पेमेंट करना चाहता है कोई हम में से? हम में से कोई टैक्स की वॉलंटरी पेमेंट करना चाहता है जी? अब्दुल्ला कह रहे हैं नहीं, मैं नहीं पे करना चाहता। कोई भी नहीं देना चाहता टैक्स, कोई भी नहीं देना चाहता। हर किसी को लगता है कि ये टैक्स जो है ये तो मेरे मेरी रकम में से एक तरह से एक तरह से डाका मारा जा रहा है, गवर्नमेंट डाका मार रही है मेरी रकम के ऊपर, लिहाजा हम में से कोई भी वॉलंटरली टैक्स देना नहीं चाहता। टैक्स पुराने दौर में खुलफ़ा राशिदीन के दौर में ज़कात टैक्स तब नहीं लगा था, टैक्स हज़रत उमर के दौर में लगा मेरे इल्म के मुताबिक। उससे पहले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ौत हुए तो आ, कुछ लोगों ने ज़कात देने से मना कर दिया, इनकार कर दिया। मुसलमान थे और हज़ूर पाक को देखा हुआ था, जानने मानने वाले थे, लेकिन उन्होंने ज़कात देने से इनकार कर दिया कि जी ज़कात लेने का हक़ तो सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, आप खलीफा हैं, आप तो नहीं ज़कात ले सकते।
डिफरेंस ऑफ ओपिनियन टैक्स में, जो नाफिज करने वाला है और जो देने वाला है उसकी तरफ से, वहाँ पर भी अराइज हो गया। वो जो एक्चुअल मदीना की रियासत थी वहाँ पर भी ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन अराइज हो गया। जो टैक्स देने वाला है वो कहता है जी रसूल पाक दुनिया से पर्दा फरमा गए, लिहाजा अब आप नहीं ज़कात ले सकते। नहीं, खलीफा ने कहा नहीं, उन्होंने कहा जी उन्होंने जब नाफिज किया वो तो कुरान के ज़रिए नाफिज हुआ, तो वो तो आपने देना है, हजूर पाक जब कह गए हैं तो आप उनके खुलफा को भी देंगे। यहाँ बड़ी यहाँ तक बात गई, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जंगें तक करने का इरादा कर लिया उन लोगों के साथ जो ज़कात नहीं देते थे। या मेरा इल्म नाकिस है, हो सकता है कोई जंग हुई भी हो इस इशू के ऊपर। तो टैक्स की पेमेंट कभी भी वॉलंटरी नहीं होती, हमेशा टैक्स नाफिज करना पड़ता है। तो जब हम नाफिज करते हैं टैक्स, जब किसी से हम कहते हैं कि तुम रकम दो, तो जब हम नाफिज करते हैं तो वो हर मुमकिन तरीके से उस पेमेंट से बचने की कोशिश करेगा, करेगा ना जी कोशिश, बचने की कोशिश करेगा। बिल्कुल फ़ारूक, हर चीज़ पे टैक्स है, और लेकिन फिर भी हम कोशिश तो करते हैं ना हम किसी ना किसी तरह बच जाएं। जी तलहा, क्या ऐसे क्यों है? कोई भी वॉलंटरी पेमेंट नहीं करेगा, ये इसलिए कि ज़ाहिर है पैसे जेब से जाते हैं, मतलब पैसे क्यों दें हम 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 समझते हैं कि मेरी कमाई पे मेरा ही हक है, गवर्नमेंट को मैं क्यों पैसे दूं ये वाले, लिहाजा हम टैक्स नहीं देना चाहते। तो जब हम टैक्स नहीं देना चाहते तो डिपार्टमेंट उतने ही शद्दोमद के साथ हमसे टैक्स लेना चाहता है। डिपार्टमेंट से मुराद क्या है? डिपार्टमेंट से मुराद है, मैं जब भी वर्ड डिपार्टमेंट यूज़ करूँगा तो that would mean F B R. F B R stand for Federal Board of Revenue. Federal Board of Revenue वो इदारा है जो पूरे पाकिस्तान से टैक्स कलेक्ट करने का ज़िम्मेदार है। जी बिल्कुल नुमान, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू जो है ये वो इदारा है जो डिपार्टमेंट जिसको मैं कहता हूँ, और वो हमसे टैक्स कलेक्ट करता है। जितना हम बचने की कोशिश करते हैं उतना ही वो नाफिज करने की कोशिश करते हैं कि नहीं नहीं टैक्स तो आपसे लेना ही है। हम जो पढ़ रहे हैं टैक्स की, जो आगे आगे जो भी हम इसमें कोर्स में पढ़ेंगे उसमें दो तीन चीज़ें हम सीखेंगे। इनिशियली हमने सीखना है कि लॉ क्या है, फिर हमने ये सीखना है कि इस लॉ को प्लान कैसे किया जाता है। आपने जब ये लॉ का सब्जेक्ट टैक्सेशन लॉ का पढ़ना है तो आपके माइंड में क्या होना चाहिए? आपके माइंड में ये होना चाहिए कि एक है आपका डिपार्टमेंट एफबीआर और एक है आपका टैक्स पेयर।
ठीक है। डिपार्टमेंट का ख्याल ये होता है कि टैक्स पेयर जो है, हमेशा डिपार्टमेंट इस अंडरस्टैंडिंग पे काम करता है कि टैक्स पेयर जो है ये थीफ है, ये टैक्स चोर है। और टैक्स पेयर का ख्याल ये होता है हमेशा कि जो डिपार्टमेंट है ये डकैत है। चोर होता है ना, चोर, टैक्स चोर, वर्ड भी टैक्स चोर ही यूज़ किया जाता है और टैक्स चोरी यूज़ किया जाता है। आपने कभी टैक्स डकैती का लफ्ज़ नहीं सुना होगा, आपने हमेशा टैक्स चोरी का लफ्ज़ सुना होगा, अगर कभी सुना भी तो। टैक्स चोरी क्या होती है कि मैं, चोरी क्या होती है, किसी से आंख बचा के कोई चीज़ बचा लेना, कुछ छुपा लेना, कि चुरा लेना। चुराने के लिए हम बंदूक दिखा के तो नहीं चुराते ना, जो बंदूक दिखा के या अपने ज़बरदस्ती नाफिज की जाती है चीज़, वो तो डकैती होती है ना। तो आपने हमेशा अपने जहन में ये रखना है कि डिपार्टमेंट टैक्स पेयर को चोर समझता है और टैक्स पेयर डिपार्टमेंट को डकैत समझता है। डिपार्टमेंट को वो समझता है कि इनके पास पावर है तो ये बिला वजह मुझसे पैसे ले रहे हैं, इनका हक नहीं बनता। और डिपार्टमेंट हमेशा ये समझ रहा होता है कि टैक्स पेयर जो है ना ये किसी ना किसी तरह से टैक्स चोरी करने की कोशिश कर रहा होगा। जब हम ये वाली एग्जांपल लेते हैं तो इससे ये होता है कि डिपार्टमेंट हमेशा ये सोच के चल रहा होता है कि टैक्स पेयर अगर कोई बात कर रहा है तो यकीनन उसमें वो झूठ बोल रहा होगा। टैक्स पेयर कहता है जी मेरा मेरी सेल जो थी ना वो दस मिलियन थी, मेरे एक्सपेंसेस जो थे वो सात मिलियन थे, तो मेरा प्रॉफिट तीन मिलियन था। टैक्स पेयर ने ये कह दिया। अब डिपार्टमेंट के जहन में हमेशा ये होगा कि नहीं, इसने अपनी सेल कंसील की है, ये तो टैक्स पेयर की सेल इससे ज़्यादा होगी, इसने हमें बताई कम है, और ये ख़र्चे जो इसने बताए हैं ये ज़्यादा बता दिए हैं, ये इससे कम होंगे, रिजल्टेंटली इसका प्रॉफिट तीन मिलियन नहीं होगा। उसका ख्याल तो ये होगा कि पूरा का पूरा हो सकता है दस मिलियन इसको बच गया हो। तो डिपार्टमेंट के जहन में ये चल रहा होगा कि ये ऐसे है, जो इसने जो सेल दिखाई है वो कम है, जो एक्सपेंसेस दिखाए हैं वो ज़्यादा हैं। तो वो डिपार्टमेंट आने बहाने तरीके से, कभी रूल चेंज करके, कभी कानून चेंज करके, किसी ना किसी तरह से इन चीज़ों को मिटिगेट करने की कोशिश कर रहा होगा। वो इसका ऑडिट करेगा टैक्स पेयर का, वो इससे इसकी इंक्वायरी करेगा, वो इससे इंफॉर्मेशन मांगेगा, वो इसके ऊपर जो है ना वो इवन ये भी कर सकता है कि सेल चेक करने के लिए वहाँ आके बैठ जाए, मतलब छापा जिसे आप कहते हैं, छापा मार के वहाँ बैठ जाए कि जी मैं आपकी मॉनिटरिंग करूँगा कि आपकी सेल कितनी होती है। आप मुझे कह रहे हैं कि आपकी सेल साल की दस मिलियन है, मैं पाँच दिनों तक बैठूँगा आपके आ, आपके प्रेमिसेस के ऊपर, देखूँगा कितने की सेल होती है। अगर पाँच दिनों की सेल मुझे पता चली तो उसको मैं तीन सौ पैंसठ दिनों की सेल बना लूँगा और फिर मैं देखूँगा कि तुमने मेरे से कितना झूठ बोला हुआ है। डिपार्टमेंट इस तरह के हथकंडों पर भी उतर आता है जब ये बात आती है कि डिपार्टमेंट ने आपसे टैक्स लेना है। तो डिपार्टमेंट यहाँ पर ये समझ के चल रहा है कि ये जो टैक्स पेयर है ये चोरी कर रहा है टैक्स, और ये जितना टैक्स ड्यू है उतना दे नहीं रहा बल्कि कम टैक्स दे रहे हैं। जबकि टैक्स पेयर के जहन में हमेशा ये होना है कि ये देखो, ये जो ऑडिट कर रहा है ना, ये जो इंक्वायरी कर रहा है, ये इन्फॉर्मेशन, ये ये जो मॉनिटरिंग कर रहा है ना, ये मेरे साथ जुल्म है, ज़्यादती है, इसको नहीं करना चाहिए। टैक्स लॉ की बुनियाद हमेशा ऐसे होगी। अगर आप टैक्स पेयर का पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कभी कानून को, तो टैक्स पेयर हमेशा ये कहेगा कि डिपार्टमेंट ज़्यादती कर रहे हैं, और डिपार्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से कभी भी देखेंगे अगर आप लॉ को या टैक्स पेयर को, तो वो कहेगा टैक्स पेयर जानबूझ के बचने की कोशिश कर रहे हैं। आपको कुछ थोड़े थोड़े टैक्स के साथ ना, क्योंकि मैं टैक्स आपने पढ़ना शुरू करना है और मैंने आपको पढ़ाना है, तो आपको थोड़ा थोड़ा इसकी ख़बरों के बारे में आ, देखते रहना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आपको याद हो, थोड़ा अर्सा पहले सी एन आई सी की एक कंडीशन लगी थी, सी एन आई सी की कंडीशन लगी थी सेल के ऊपर। शब्बर जैदी साहब चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, आ, पाकिस्तान के one of the most senior chartered accountants हैं, फर्गसन के सीनियर पार्टनर रिटायर हुए हैं। वो एफ बी आर के चेयरमैन थे और उन्होंने कहा कि आप ट्रेडर हैं, जब भी आप किसी को पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा की सेल करें तो उसका सी एन आई सी ले लें, उसका I D card की कॉपी ले लें, ताकि हमें पता चले कौन लोग हैं जो पचास पचास हज़ार से ज़्यादा की चीज़ें आपसे ख़रीद रहे हैं। वो वावेला मचा टैक्स पेयर की तरफ से, ट्रेडर की तरफ से कि नहीं करना हमने ये काम। उसमें सौ उन्होंने बातें की कि हमने इस वजह से नहीं करना, इस वजह से नहीं करना, लेकिन बीच में मुद्दा यही था कि हमें नहीं बताना आपको कि हम अपनी कितनी सेल कर रहे हैं और किसको कर रहे हैं। इसी तरह अभी जो है ना एक आ, चल रहा है पॉइंट ऑफ सेल की इंटीग्रेशन का मामला चल रहा है। पॉइंट ऑफ सेल की इंटीग्रेशन क्या है कि आप जब किसी स्टोर पे जाते हैं तो वो आपको वो बार कोड लगी हुई चीज़ें ट्रैक वो बिल करके देते हैं, टू टू की करके जो मशीन लगी होती है, जो बार कोड रीडर लगा होता है, वो आपसे बिल हाथ से नहीं बना के देते। डिपार्टमेंट ये कहता है कि ये जो पॉइंट ऑफ सेल जो है इसको हमारे साथ इंटीग्रेट कर दें, जब भी आप कोई इनवॉइस निकालें, वो पचास हज़ार की है, वो पाँच हज़ार की है, वो दो हज़ार की है, वो दो सौ की है, हमें भी साथ ही पता चल जाना चाहिए कि आपने कितनी रकम की सेल की है। लो जी, लोगों ने अपना पूरा जोर लगा लिया, जितनी मुखालफत कर सकते हैं उतनी कर रहे हैं कि हमने ये नहीं लगवाना। क्यों? क्योंकि टैक्स पेयर टैक्स नहीं देना चाहता इतना ट्रांसपेरेंटली। तो डिपार्टमेंट हमेशा फिर इन्हीं चीज़ों को इसी तरह से लेता है। आज मैं सिर्फ आपको बैकग्राउंड बता रहा हूँ चीज़ों का। मिसाल के तौर पर आप जो है ना, आप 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 क्या करते हैं टैक्स बचाने के लिए या अपनी प्लानिंग के लिए क्या करते हैं? आप एम्प्लॉयमेंट करते हैं कहीं, आपकी सैलरी पाँच लाख फिक्स होती है, पाँच लाख के ऊपर आपने टैक्स देखा, ढेर सारा ही टैक्स बन गया। आप अपने एम्प्लॉयर से कहते हैं कि यार ये देखो ये काम ना ख़राब हो गया, पाँच लाख के ऊपर बहुत ज़्यादा सारा टैक्स बन जाता है, आप एक काम करो, पाँच लाख मुझे मत दो, कैश मत दो मुझे पाँच लाख, मैंने इस पाँच लाख में से कोई साठ सत्तर हज़ार रुपये का तो घर ही किराए पे लेना है, तो आप मुझे हाउस रेंट पर ले दो, प्लस मैंने इससे अपने बच्चों की स्कूल फ़ी देनी है, वो आप डायरेक्ट स्कूल को पे कर दो, प्लस मैंने घर में जो सर्वेंट्स आते हैं उनकी तनख्वाहें देनी होती हैं, वो भी आप डायरेक्टली पे कर दो, प्लस जो मेरा व्हीकल का जो ख़र्चा वर्चा होता है, मेंटेनेंस और रनिंग वगैरह, वो सारी इसमें से कर दो। तो आप एक काम करो, ये सारे खर्चे मेरे आप डायरेक्टली कर दो, ये कुल मिला के मेरे खर्चे कुछ दो लाख पचास हज़ार महीने के बन जाते हैं, तो आप ये खर्चे डायरेक्टली मेरे बिहाफ पे कर दिया करें और मुझे सिर्फ ढाई लाख रुपए की तनख्वाह दे दिया करें बाकी की। एम्प्लॉयर मान जाता है कि अच्छा चलो ठीक है, मेरी बला से मैंने तो पाँच लाख आपको देना है, ढाई लाख के आपके बिहाफ पे खर्चे कर दूंगा, ढाई लाख आपकी आ, आपको दे दूंगा। तो ये एक आपने अपने हिसाब में स्मार्ट मूव कर ली और आपने कहा जी अब मेरा क्योंकि हर महीने सैलरी कम आएगी लिहाजा मुझे टैक्स कम लगेगा। आपका क्या ख्याल है, डिपार्टमेंट इसको मानेगा इस बात को? जब आप ये आप बताएं, क्या डिपार्टमेंट को ये बात अच्छी लगेगी कि आपने इस तरह का अरेंजमेंट कर लिया है? बाकी लोग भी बताएं। डिपार्टमेंट को बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा कि आप ये कर रहे हैं। डिपार्टमेंट कहेगा जी मेरे हिसाब में तो आपने ये जो कुछ भी लिया है ना, ये भी ये भी आपकी सैलरी है और ये भी आपकी सैलरी है, मैं तो पूरे पाँच लाख के ऊपर ही टैक्स लूँगा आपसे। अब ये चीज़ लॉ में ऐसे लिखनी पड़ेगी लॉ बनाने वाले को कि जी टैक्स में ये चीज़ जाएगी। यस जी अली हमज़ा, बिल्कुल कंपनी की फैसिलिटीज़ के खाते में डाल देंगे, डिपार्टमेंट ने यही किया हुआ है। आपका जो टैक्स लॉ हमने पढ़ना है उस टैक्स लॉ में यही उन्होंने लिखा हुआ है कि एम्प्लॉयर ने एम्प्लॉय को कोई सी भी फैसिलिटी दी, चाहे वो इन कैश हो सकती है चाहे वो इन कैश नहीं हो सकती है, ये ऐसे ही माना जाएगा कि आपको सैलरी मिली है, लिहाजा हम आपकी सैलरी में से टैक्स लेंगे इसके ऊपर। कंपनीज ये करती हैं अब्दुल्ला, और कंपनीज क्योंकि ये करती हैं लिहाजा डिपार्टमेंट इसके ऊपर टैक्स लेता है। मैं कंपनी मुझे कहती थी आप हमारे एम्प्लॉई हैं, आपको ये कार दी हुई है हमने, मैं वो कार ले जाता हूँ घर अपने बच्चों को घुमाने के लिए भी ले जाता हूँ, उनके ननिहाल भी ले जाता हूँ, उसी गाड़ी पे आ, उनको सैर कराने भी ले जाता हूँ। डिपार्टमेंट कहता है जी ये आपको फैसिलिटी मिली हुई है, ये भी आपकी सैलरी में ऐड होगी। जी नहीं, टैक्स बेसिक पे पे नहीं होता तो सिर्फ टैक्स ग्रॉस पे पे होता है, और ग्रॉस पे में सब कुछ शामिल है। आप एम्प्लॉयर से जो कुछ भी लेते हैं वो ग्रॉस पे में शामिल है।
इसी तरह से देखो, आपने, मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, आपने कहा जी मेरी मेरी सेल जो है ना वो साल में हुई है सौ मिलियन की, और मेरे जो एक्सपेंसेस है ना, जब आपने अपने एक्सपेंसेस का हिसाब किताब किया तो वो हुए थे आपके सिर्फ फ़र्ज़ कर लो सत्तर मिलियन के। आपने कहा यार इसका तो मतलब है कि मुझे तीस मिलियन के ऊपर टैक्स देना पड़ेगा। आपने अपने कुछ ज़ाती खर्चे उठा के भी एक्सपेंसेस में डाल दिए, दस एक मिलियन के अपने ज़ाती खर्चे थे वो भी उठा के इसमें डाल दिए और कहा जी कि मेरा अस्सी मिलियन का एक्सपेंस हुआ, लिहाजा बीस मिलियन के ऊपर टैक्स दूंगा। डिपार्टमेंट ये भी अलाउ नहीं करेगा। बोनसेस और अलाउंसेस पे भी टैक्स होगा जी, बिल्कुल टैक्स होगा। ये जब हम सैलरी के उस पर जाएंगे, सैलरी के टॉपिक के ऊपर, तो हम ये पढ़ेंगे। अच्छा, तो बेसिकली अभी तक मैंने आपको सिर्फ ये बताया कि टैक्स पेयर का और डिपार्टमेंट का वर्जन मुख्तलिफ होता है चीज़ों के बारे में। टैक्स पेयर हमेशा ये कहता है जी मैं टैक्स क्यों दूँ, मुझे कौन सी सहूलियात मिल रही हैं। कंपनी डिपार्टमेंट कहता नहीं जनाब टैक्स तो आपने देना है, सहूलियात देना ना देना गवर्नमेंट का काम है, हमारा काम टैक्स कलेक्ट करना है, आप टैक्स तो हमें दीजिए, नहीं देंगे तो हम ज़बरदस्ती आपसे टैक्स ले लेंगे। ये सारी चीज़ें one by one daily basis के ऊपर जो हमारी क्लासेस होंगी उसमें हमने पढ़नी है कि यहाँ टैक्स पेयर क्या सोच रहा था और डिपार्टमेंट क्या सोच रहा था। जहन में हमेशा ये रखना है कि डिपार्टमेंट के ख्याल में टैक्स पेयर चोर है और टैक्स पेयर के ख्याल में डिपार्टमेंट डाकू है। चोर चोरी चोरी छुपे चोरी करता है, डाकू गन दिखा के पैसे लेता है। दोनों का एक दूसरे के बारे में ये मौक़िफ़ है और इसी मौक़िफ़ से हमने इस चीज़ को पढ़ना है। अच्छा, अब इसका how to study. सबसे पहली चीज़ स्टडी के लिए, एक तो आपने क्लास नहीं छोड़नी इसकी, आपने क्लास अटेंडेंस अपनी हंड्रेड परसेंट रखनी है। जो क्लास आपका मतलब ये है कि अब अगर ऑन कैंपस क्लास हो रही होगी तो ऑन कैंपस, ऑनलाइन हो रही होगी तो ऑनलाइन, आपकी अटेंडेंस होनी चाहिए क्लास में, लाजमी अमर है। दूसरा जो इससे भी ज़्यादा लाजमी अमर है वो आपकी मेंटल अटेंडेंस होनी चाहिए। आप मेंटली यहाँ अवेलेबल हों, जब आप पढ़ रहे हों, जब आप सुन रहे हों, तो मेंटली आप फोकस्ड हों कि यहाँ पर ही आप सुन रहे हैं बात, जो हम बात कर रहे हैं वही सुन रहे हैं। ये ना हो कि जूम भी लॉगिन किया हुआ है, व्हाट्सएप भी चल रहा है, मैसेज भी आ रहे हैं, खाना खाने का भी बता रहे हैं एक दूसरे को, और खाना खाने का पूछ भी रहे हैं कि तुमने खाना खा लिया और मैंने खाना खा लिया। उसके लिए बड़ा टाइम होगा आपके पास क्लासेस के बाद भी, आ, वो भी पूछें, पूछना चाहिए, लाजमी है, लेकिन क्लास के टाइम पे मेंटली यहीं पर ही अवेलेबल रहें तो ज़्यादा बेहतर है।
घर में सेल्फ स्टडी कह रहे हैं नहीं हो पाती, लाइब्रेरी ओपन हो सकती है। बेटे लाइब्रेरी तो बनाई ही आपके लिए है, लेकिन अब एक लॉ ऑफ the land की भी बात होती है ना, गवर्नमेंट ने मना किया हुआ है कि आपने आना ही नहीं है कॉलेजेस में, तो फिर मसला बनेगा ना। यहाँ कल को पुलिस आए, मुझे भी उठा के ले जाए, साथ में आपको भी उठा के ले जाए, तो अच्छा लगेगा कोई बाद में हम एक ही लॉकअप उसमें बैठे हुए हों। जी HISAB की लाइब्रेरी है, आ, बिल्कुल है जी तौसीफ़, आप इस्तेमाल कर सकते हैं। As soon as government allow करेगी तो आपको बड़ा जनाब रीडिंग रूम और सारा कुछ अवेलेबल है, don't worry at all. अच्छा, तो मेंटल अटेंडेंस बहुत ज़रूरी है आपकी क्लास में। तीसरी चीज़, जो आपको असाइनमेंट्स दी जाएंगी उन असाइनमेंट्स की कंप्लीशन बड़ी ज़रूरी है कि आपने वो कंप्लीट करनी है। चौथी चीज़, जो आपसे टेस्ट लिए जाएंगे वो आपने अटेम्प्ट करने हैं लाजमी। पांचवी चीज़, आपने स्टडी टेक्स्ट ऑफ आईकैप को लाजमी जहन में रखना है, हर चीज़ के लिए उसी को देखना है। सवाल करने के लिए, न्यूमेरिकल्स के लिए आप मिस्टर ए की किताब ले लो, मिस्टर बी की किताब ले लो, मिस्टर सी की, जितनी किताबें लेना चाहते हो ले लो सवाल करने के लिए, लेकिन थ्योरेटिकली पढ़ना आपने आईकैप की स्टडी टेक्स्ट को लाजमी अपने जहन में रखना है। आ, निमरा जो अकेडमीज़ खुली है ना, वो जो एट डिस्ट्रिक्ट्स हैं ना उसके अलावा जो पंजाब के इलाके हैं उनमें खुली हैं। लाहौर अनफॉर्चुनेटली वो लॉकडाउन वाले एरिया में है तो लाहौर में नहीं खुली हुई। अगर खुली भी हैं तो कोई ज़बरदस्ती कर रहे होंगे, डॉल्फिन वालों को बताएं वो पहुंचेंगे वहाँ पर। जैसे अभी कॉलेज भी भी ओपन है लेकिन सिर्फ क्लास पढ़ाने के लिए टीचर की हद तक, कोई और नहीं आया हुआ यहाँ पर, जो स्टाफ एक दो लोग हैं और बस टीचर्स हैं। गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ आपको पता ही है ना, गवर्नमेंट कहती है शादियों में तीन सौ से ज़्यादा लोग ना हो जाना वरना कोरोना आ जाएगा। कोरोना से मुज़ाकरात शायद हुए हुए हैं इनके कि तीन सौ तक लोग आ जाएंगे तो कुछ ना कहना, तीन सौ से ज़्यादा आ गया तो फिर आप भी साथ आ जाना। मेरे ख्याल में तो जो सबसे ज़्यादा स्प्रेड अभी हो रहा है कोरोना का वो शादियों की वजह से ही है। भाई शादियों पे देखो ना, एक तो शादी पे मास्क कोई नहीं पहनता, ज़ाहिर है शादी पे तो लोग तैयार श्यार होकर जाते हैं, वहाँ पर भी मास्क पहनना तो फिर फ़ायदा क्या है। तो ये आपने चीज़ें करनी है, ठीक है, स्टडी करने के लिए। दूसरा, स्टडी टेक्स्ट के साथ जो है ना आईकैप का क्वेश्चन बैंक, मैं वो क्वेश्चन बैंक के सवाल करवाऊँ ना करवाऊँ, आपने क्वेश्चन बैंक जो टॉपिक हो गया उसका क्वेश्चन बैंक लाजमी करना है, ठीक है, टॉपिक वाइज ही साथ साथ ही।
टेस्ट का क्या सीन है? टेस्ट का सीन तब होगा फ़ारूक जब हम कुछ पढ़ेंगे, जब हम पढ़ेंगे उसका टेस्ट होगा और हर टॉपिक का टेस्ट होगा, हर टॉपिक का अच्छा वाला टेस्ट होगा, आपने परेशान नहीं होना इसके ऊपर। वीकली कैल वीकली एक टेस्ट तो नॉर्मली होता ही है, लेकिन नॉर्मली हम इसको रखते हैं on the basis of completion of the topic. Topic complete हो गया तो एक वीक में दो टेस्ट भी हो सकते हैं। अगर फ़र्ज़ करो एक कोई ऐसा टॉपिक चल रहा है जो कि अभी ये डिमांड करता है टॉपिक कि हम अभी मज़ीद डिस्कशन करें, तो फिर हम ज़रूरी नहीं है कि उस वीक में लाजमी टेस्ट लें। अच्छा, अप्रोच क्या होती है? <clears throat> जो आपकी अप्रोच मैंने बता दी, अब उसके बाद आपने जो एग्ज़ामिनेश एग्ज़ामिनेशन जो है आपका CAF-6 का, उसमें पास परसेंटेज हौसला अफजा है, बेटर है। बेटर कहाँ से? Better than CAF three. Business law से बेहतर है इसमें पासिंग रेशो, क्योंकि इसमें आप इंटरेस्ट बिल्डअप कर लेते हैं, आपको अपना दिलचस्पी पैदा हो जाती है, ये इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, तो आपने इसमें इंटरेस्ट लेके पढ़ना है और इन साथ साथ रहना है, तो इंशाल्लाह फिर आपको कोई ऐसी परेशानी नहीं आएगी। पचास नंबरों का अगर न्यूमेरिकल का पोर्शन आया है पेपरों में तो तकरीबन चालीस पचास का थ्योरेटिकल भी आया है। तो अगर आपको थ्योरेटिकल पढ़ा रहे हैं तो आपने ये नहीं कहना कि ओहो किताब ही पढ़ा दी, सवाल तो कोई करवाया नहीं। जो सवाल करवाने हैं वो सवाल भी आपको करवाएंगे, न्यूमेरिकल भी पढ़ाएंगे और थ्योरेटिकल भी पढ़ाएंगे। ठीक है जी। आज की ओरिएंटेशन मैं यहाँ पे कंक्लूड करूँगा। अब अगर आपके पास कोई सवाल हैं तो मुझे बता दीजिए। ग्रिड दिखा देते हैं जी। ये CAF सिलेबस के नाम से आई कैप की वेबसाइट के ऊपर आपका सिलेबस पड़ा हुआ है। ये इनकम टैक्स है सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स का, ये सेल्स टैक्स है ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स का। और जी निमरा बी लॉ की क्लासेस नेक्स्ट वीक से इंशाल्लाह स्टार्ट हो जाएंगी, नेक्स्ट मंडे से। Objective system and historical background ये एट टू ट्वेल्व मार्क्स का है। और ये ऐसे ही आपकी बुक में भी सैचुरेटेड है ना। अगर आप अपनी, अब आप ये देखिए यहाँ पर जो है ना, ये एट टू ट्वेल्व मार्क्स का जो है ना, एट टू ट्वेल्व मार्क्स आपके, मेरा ख्याल आप नहीं देख पा रहे इसको जी। आप ये देख लीजिए, आप आप ओपन हो गए। ये एट टू ट्वेल्व मार्क्स जो हैं ये आपके चैप्टर नंबर वन टू थ्री में है। ये सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स और ये ट्वेंटी टू थर्टी मार्क्स, ये आखिरी तीन चैप्टर्स हैं उनमें हैं। और ये दरमियान वाले जितने चैप्टर्स हैं वो सारे इनकम टैक्स के हैं। मैं आपको इसकी बुक पर भी ले जाता हूँ जी, करवा देते हैं जी। व्हाट्सएप ग्रुप की प्राइवेसी ख़त्म करवा देते हैं। मैं मेरे ख्याल में तो उसमें ऐसी प्राइवेसी अगर है भी तो वो ख़त्म कर दी गई होगी, वरना भी हो जाएगी। अच्छा जी, ये CAF-6 की बुक है जी, आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। आ, अभी डाउनलोड एबल तो पड़ी है।
अच्छा, ये देखो पहले तीन चैप्टर हैं system of taxation in Pakistan, constitutional provisions और एथिक्स। ये पहली जो एट से ट्वेल्व मार्क्स की ग्रिड है वो यहाँ से पूछी जाएगी। उसके बाद ये चैप्टर फोर ऑनवर्ड्स अब आपका शुरू हो जाता है इनकम टैक्स। चैप्टर फोर से लेकर चैप्टर एट सिक्सटीन तक आपका इनकम टैक्स है, फोर से सिक्सटीन तक, और फिर सेवनटीन, एटीन और नाइनटीन ये आपका सेल टैक्स है। ये वाला जो एरिया है जिसको मैंने अभी ग्रीन किया है, इस एरिया में से आपके थर्टी मार्क्स के क्वेश्चंस आने हैं। थर्टी मार्क्स यहाँ से हैं, ठीक है जी, इन तीन चैप्टर्स में से। फिर चैप्टर फोर से लेके चैप्टर सिक्सटीन तक अगेन आपके सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स हैं, और फिर पहले तीन चैप्टर में से आठ से बारह। सीनियर से सुनने में आता है कि टैक्स की बुक चेंज होती है मोस्टली हर अटैम्प्ट में, ऐसा क्यों है और इसकी अटैम्प्ट को क्या कर सकते हैं? जी बहुत अच्छा सवाल है आपका मिर्ज़ा तलहा, अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे ये सवाल पूछने के लिए। टैक्स एक्चुअली एक बड़ा मुतहर्रिक सब्जेक्ट है, ठीक है, रूटीन में चेंज होता रहता है। जब पीछे कानून चेंज हो जाएगा तो ज़ाहिर है उसकी किताब भी चेंज करनी पड़ेगी उनको, ठीक है। अब आहिस्ता आहिस्ता ज़ाहिर है ये होता है कि एक तो ये कि हर साल जुलाई में नया टैक्स का कानून नाफिज होता है। नया से मुराद ये कि जो एग्जिस्टिंग कानून है उसमें कुछ चेंजेस की जाती हैं वक्त और हालात के मुताबिक। हर साल जो आपका जून में बजट पेश होता है उस बजट का सेवेंटी एटी परसेंट आपके टैक्सेस से ही बिलोंग कर रहा होता है कि टैक्सेस स्ट्रक्चर में क्या चेंजेस की जाएंगी, ठीक है। तो वो जो चेंजेस हैं वो सारी आपके लिए ज़ाहिर रेलेवेंट होती हैं, बुक में आ जाती हैं। और ये जो गवर्नमेंट है, इस गवर्नमेंट ने तो ये एक वतीरा बना लिया है कि साल में दो तीन दफ़ा ये ऑर्डिनेंस निकालते हैं। अभी भी कल परसों कुछ चेंजेस आई हैं इनकम टैक्स लॉ में जो कि आपके लिए एप्लीकेबल होनी नहीं चाहिए असूली तौर पर, क्योंकि एग्ज़ाम की डेट तक उनको छः महीने पूरे नहीं हुए होंगे। लेकिन कोई पता नहीं है, आई कैप एग्जामिनेशन गाइडलाइन दे के उसको शामिल कर भी दे। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, मार्च में चेंजेस आई हैं, वो आपके लिए एप्लीकेबल होनी नहीं चाहिए क्योंकि छः महीने से पुरानी चेंजेस जो होती हैं वो एप्लीकेबल नहीं होती। लेकिन आई कैप एग्जामिनेशन गाइडलाइन निकालेगा, मुझे लगता है कि एक दो चीज़ें इसमें चेंज करेगा वो, क्योंकि कुछ चीज़ें अभी चेंज हुई हैं रिसेंटली। तो इसलिए ये आई कैप की जो बुक है उसी को फॉलो करना होता है, और उसमें अगर कोई चेंजेस हैं तो फिर आपको टीचर से लाजमी इंटरेक्ट रहना होता है उसके लिए। और जी, और कोई सवाल आपका, आप में से किसी का कोई सवाल, कोई कन्फ्यूजन?
इसकी आ, हमारी कोई कोर्स कवरेज प्लान है? जी बिल्कुल हसन, आपका कोर्स कवरेज प्लान है, बिल्कुल है। आपको कोर्स कवरेज प्लान इस वीक के अंदर अंदर ही इंशाल्लाह दे दिया जाएगा, डोंट वरी एट ऑल। और चैप्टर कौन सा स्टार्ट करेंगे? चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ टैक्सेशन। असूली तौर पर हमें शुरू करना है, लेकिन इस वीक के आ, अंदर जो है हम अभी थोड़ा सा आपके साथ चैप्टर वन डिस्कस करेंगे, सिस्टम ऑफ टैक्सेशन, उसके बाद हम चैप्टर फोर पे चलेंगे। हैंड हैंड फॉर्म में बुक कैसे मिलेगी ए, इस दौरान में? आई कैप ने बुक्स डिलीवर करने का एक प्लान बनाया हुआ तो है, आप आई कैप को एक दफ़ा फ़ोन करके पूछ लें, वरना फिर मैं भी इधर फैसिलिटेशन डिपार्टमेंट से कहता हूँ वो आप लोगों को इसके बारे में कोई मैसेज बना के गाइड कर दें। हाँ, वो फिर आई कैप से ही बाई होती है, आई कैप के ऑफिस तो ओपन हैं, बट ये कि ये देखें तौसीफ़ को पता है, तौसीफ़ कह रहे हैं ऑनलाइन फॉर्म फिल करना पड़ता है। मुझे इसका डिटेल्स का आइडिया नहीं है, मैं फैसिलिटेशन डिपार्टमेंट से कहूँगा वो आप लोगों को आज मैसेज के ज़रिए ये बात बता देंगे। थैंक यू जी तौसीफ़, आप तो बड़े बाखबर इंसान हैं माशाल्लाह। तौसीफ़ ने बताया कि होम डिलीवरी भी हो जाती है, वेरी गुड। और जी और कोई सवाल? लास्ट अटैम्प्ट से इस अटैम्प्ट में चेंजेस निमरा वैसे तो नहीं है, वैसे तो कोई चेंज नहीं है लास्ट अटैम्प्ट से इस अटैम्प्ट में, सिवाय इसके कि जो कल या परसों ऑर्डिनेंस आया है, इस ऑर्डिनेंस की वजह से अगर आई कैप अपनी एग्जामिनेशन गाइडलाइन में हमें कुछ चेंजेस बता दे तो वो हम करेंगे, अदरवाइज़ कोई चेंज नहीं है। जो मार्च वाली अटैम्प्ट होती है ना, उसके बाद सितंबर वाली अटैम्प्ट में चेंजेस नहीं होती हैं, नॉर्मली नहीं होती हैं, लेकिन इस दफ़ा क्योंकि मैं अभी बता रहा हूँ आपको एक अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस कल परसों आया है, उसकी वजह से चंद एक सेक्शन में कुछ चेंजेस आ सकती हैं। अगर आई कैप ने उसके ऊपर कोई गाइडलाइन दे दी तो फिर हम वो चेंजेस आपको गाइड कर देंगे जिन जिनकी वजह से आपकी बुक में भी चेंज आनी है। अभी हम इसी बुक से पढ़ेंगे जी, ये जो बुक आपके सामने ओपन है अभी हम इसी से पढ़ेंगे। System of taxing taxation in Pakistan जो है ना, इसके बारे में थोड़ी सी आपको जानकारी देंगे, इंफॉर्मेशन देंगे, और शुरू हमने बेसिक कॉन्सेप्ट से करना है, जो बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ टैक्सेशन है, चैप्टर फोर। ठीक है जी, आज के लिए फिर इजाज़त, कल से इंशाल्लाह फिर क्लासेस प्रॉपरली शुरू करते हैं। बाकी व्हाट्सएप ग्रुप पे मैं अवेलेबल हूँ। क्लास की टाइमिंग सेम है जी, बिल्कुल दस पैंतालीस से ग्यारह पैंतालीस। कल इंशाल्लाह मुलाकात होगी जी। खुदा हाफिज़, थैंक यू।